हेलो फ्रेंड्स, यदि आपकी डिलीवरी ऑपरेशन से हुई है, यानी कि सिजेरियन ऑपरेशन से हुई है या एलएससीएस जिसको बोला जाता है उससे हुई है, तो आपके पेट के निचले हिस्से पर टाँके आए हैं और अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि इन टाँकों की कैसे केयर की जाए, उठना बैठना कैसे होता है और किसी प्रकार की कोई समस्या ना क्रिएट हो जाए। तो मैं Dr Sushila Saini आज आपको इस वीडियो में यही बताने जा रही हूँ कि सिजेरियन के बाद या ऑपरेशन डिलीवरी के बाद टाँकों की केयर कैसे की जाती है। एक हमारा पिछला वीडियो हमने बनाया है जिसमें कि हमने नॉर्मल डिलीवरी के टाँकों के बारे में बात की कि नॉर्मल डिलीवरी के बाद जो टाँके लगते हैं यानी कि एपिजियोटमी की केयर कैसे की जाए, तो उसके लिए आप उस वीडियो को गो थ्रू कर सकते हैं। तो जब भी किसी की डिलीवरी नॉर्मल नहीं हो पाती, किसी इमरजेंसी के कारण या किसी और कारणवश ऑपरेशन होता है, तो पेट के निचले हिस्से में इस तरीके के टाँके लगाए जाते हैं और जनरली ये टाँके इंटरनल ही लगाए जाते हैं कि ये बाहर नहीं दिखते हैं, जिसको कि सबक्यूटेनियस स्टिचेस बोलते हैं। लेकिन कई कई जगह बाहर वाले टाँके भी लगते हैं जिसमें कि टाँके गिने जा सकते हैं, यानी कि अलग अलग टाँके लगाए जाते हैं। तो इनको इंटरप्टेड सूचर्स बोलते हैं, जो कि बाहर की तरफ दिखते हैं, और जो नहीं दिखते हैं, जो अंदर लगाए जाते हैं, उनको सबक्यूटेनियस स्टिचेस बोलते हैं। केयर में दोनों टाँकों में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई से भी लगवा लीजिए। जो अंदरूनी लगते हैं उनमें बाहर किसी प्रकार का निशान नहीं दिखता है, और जो बाहर लगते हैं उसमें बाद में टाँके निकालने के बाद इस तरीके के थोड़े थोड़े निशान रह जाते हैं जो बाद में दिखते हैं। तो जनरली हम लोग प्रेफर यही करते हैं कि अंदरूनी टाँके लगाए जाएँ, और सेफ़ दोनों ही टाँके हैं, कोई कॉस्मेटिकली ही फ़र्क पड़ता है और कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब सवाल आता है कि टाँकों की केयर के लिए क्या किया जाए। तो जब भी ऑपरेशन होता है तो डॉक्टर उसके ऊपर ड्रेसिंग करता है और ड्रेसिंग जनरली दो से तीन दिन के बाद चेंज की जाती है, और जब चेंज की जाती है तो वाटरप्रूफ ड्रेसिंग लगा दी जाती है, और जो वाटरप्रूफ ड्रेसिंग होती है उसमें से पानी अंदर नहीं जाता है। तो हम जो सलाह देते हैं हमारे मरीज़ों को कि ये वाटरप्रूफ ड्रेसिंग है तो आप पूरा बॉडी शावर ले सकती हैं, उस पर और किसी प्रकार का प्लास्टिक लगाने की ज़रूरत नहीं है, उसमें से पानी अंदर नहीं जाता है, टाँके बिल्कुल सेफ़ रहते हैं। तो बॉडी शावर ले सकती हैं, उठ सकती हैं, बैठ सकती हैं, घूम सकती हैं, इससे मोटे तौर पर किसी प्रकार का कोई परहेज़ नहीं होता है। हाँ, बहुत भारी वज़न का परहेज़ रहता है और खांसी और कब्ज़ी का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इतने बड़े स्टिचेस होते हैं तो खांसी और कब्ज़ी होने से पेट पर जोर पड़ता है, टाँकों पर खिंचाव होता है, तो उनमें फिर तकलीफ़ हो सकती है। तो जब तक सात दिन तक जब तक टाँके निकलते नहीं हैं, दोबारा ड्रेसिंग नहीं होती है, तो एज सच आपको टाँकों पर कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जो ड्रेसिंग लगी होती है जो तीसरे दिन डॉक्टर करके आपको भेजते हैं छुट्टी के समय, वो फिक्स कर दी जाती है, और जब डॉक्टर दोबारा देखने के लिए आपको बुलाते हैं तभी वो ड्रेसिंग हटानी होती है। यदि बीच में अगर वो ड्रेसिंग हट जाती है या और कोई प्रॉब्लम होती है तो आप डॉक्टर्स को दिखा सकते हैं, वापस जाकर दोबारा ड्रेसिंग करवा सकते हैं। आपको जो ध्यान रखना होता है जब भी आपका सिजेरियन ऑपरेशन हुआ है तो उसमें उठने बैठने का थोड़ा सा ध्यान रखना होता है कि आपको बिल्कुल सीधा उठना और सीधा लेटना नहीं होता है। जब भी आपको पलंग से उठना या बैठना हो तो आप करवट लीजिए, पैर नीचे लटकाइए, फिर आप बैठिए, जिससे कि टाँकों पर डायरेक्ट आपके खिंचाव नहीं पड़ेगा, स्ट्रेस नहीं आएगा। क्योंकि जब भी आप सीधा उठते और बैठते हैं इस तरीके से तो टाँकों पर खिंचाव आता है, लेकिन जब आप करवट लेके फिर बैठते हैं तो टाँकों पर खिंचाव नहीं आता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है।
और ऐसे ही जब आप बच्चे को गोद में लेकर बैठती हैं तो आप सपोर्ट लेकर बैठिए, सीधा बैठने से कई बार टांकों पर दबाव पड़ता है, तो आप चेयर पर बैठ जाइए या पलंग पर बैठ जाइए और पीछे कमर पर सपोर्ट रखिए ताकि पेट पर जोर ना पड़े। तीसरा इंपॉर्टेंट कि आपको खांसी नहीं होनी चाहिए और कब्जी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब भी आप खांसते हैं, छींकते हैं तो पेट फूलता है और टांकों पर जोर पड़ता है। तो अगर आपको बार बार खांसी आ रही है तो टांकों पर दबाव पड़ सकता है, टांकों में जोर पड़ने के कारण कई बार टाँके खुल सकते हैं। तो इसलिए खांसी का स्पेसिफिकली ध्यान रखना चाहिए। अगर खांसी हो रही है तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइए, डॉक्टर से दवाई लेकर खांसी का प्रिकॉशन ज़रूर रखिए। वैसे ही जब भी आप लेटे रहते हैं और आपका खाना पीना प्रॉपर नहीं हो रहा है, क्योंकि सिजेरियन के बाद जनरली मसाले वाली चीज़ें नहीं दी जाती है या केवल थूली, दलिया या खिचड़ी दी जाती है, नमक भी कई बार बंद कर दिया जाता है, तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या काफ़ी बढ़ जाती है। और लेटे लेटे रहने से मूवमेंट नहीं होता है बॉडी में तो भी कॉन्स्टिपेशन बढ़ जाता है। और कॉन्स्टिपेशन के कारण जब भी आप स्टूल पास करेंगे, यानी कि जब आप पोटी करने बैठते हैं, लेटरिन के लिए जाते हैं, तो फिर बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है। ज़ोर लगाने के कारण टांकों पर ज़ोर पड़ सकता है। इसलिए यदि कॉन्स्टिपेशन है तो डॉक्टर को बताइए। डॉक्टर आपको लग्जेटिव मेडिसिन होती हैं, यानी कि अच्छे से स्मूथली लेटरिन होने की जो दवाई होती है वो दे देते हैं, लिख के देंगे, जो रात में लेनी होती है, अगर ज़्यादा है तो सुबह शाम भी लेने के लिए बोल सकते हैं। तो जब भी आप वो दवाई लेकर फिर आप आराम से स्मूथली स्टूल पास कर सकते हैं, यानी लेटरिन जा सकते हैं, ताकि पेट पर टांकों पर दबाव ना पड़े। इसके अलावा आपको बच्चे को तो आप आराम से गोद में ले सकते हैं, क्योंकि हम ये भी कहते हैं कि भारी वज़न नहीं उठाना। तो दूसरा नेक्स्ट सवाल हमारे को सुनने को ये मिलता है कि क्या बच्चे को भी गोद में ना लें। तो बच्चे को तो आप आराम से लीजिए, लेकिन बहुत भारी वज़न नहीं उठाना, क्योंकि जब आप भारी वज़न उठाएंगे तो फिर अगेन पेट पर जोर पड़ता है और टांके पे खिंचाव पड़ता है। तो जो मोस्ट थ्री प्रिकॉशंस हैं कि खांसी नहीं होनी चाहिए, कब्जी नहीं होनी चाहिए और वेट लिफ्टिंग नहीं करनी है। और उठने बैठने के समय पर करवट लेके बैठना है, करवट लेके ही लेटना है, सीधा उठना बैठना नहीं है। टांकों पर एज सच आपको जब तक कि टांके हटते नहीं है, सात दिन तक नहीं होते, तो सात दिन के अंदर आपको कुछ लगाना नहीं, कुछ करना नहीं, क्योंकि ड्रेसिंग लगी हुई है। और जब सात दिन पूरे हो जाते हैं, जब डॉक्टर ड्रेसिंग हटा देते हैं, तो जनरली टांके बिल्कुल अच्छे हील हो जाते हैं, घाव भर चुका होता है। तो उसके बाद में डॉक्टर आपको एक ऑइंटमेंट प्रिस्क्राइब करके देते हैं, तो आप नहाने के बाद आराम से टांकों पर लगा सकते हैं। ये भी पूछा जाता है कि आप क्या डॉक्टर साहब टांकों को गीला कर सकते हैं या अभी भी बचा के नहाना है। तो जब भी पट्टी हट जाती है सात दिन के बाद आराम से आप टाँके पर साबुन लगाकर वॉश कर सकते हैं, जो भी निशान लगे हुए हैं बैंडेज के आसपास के वो साफ़ कर सकते हैं, और उसके बाद में ऑइंटमेंट लगाकर आप आराम से रेस्ट कर सकते हैं। और डिलीवरी के बाद हमेशा धूप में बैठने की सलाह दी जाती है, जिससे कि आपकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होती है, विटामिन डी भी प्रॉपर मिलता है और आपका मूड भी अच्छा रहता है। तो उठना बैठना घूमना फिरना अलाउड रहता है, बट थोड़े प्रिकॉशंस के साथ। और खाना पीना आप सारा खा सकते हैं, उसमें एज सच कोई दिक्कत नहीं आती है। बहुत ज़्यादा मसाले वाला खाना नहीं खाना होता है। तो मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहा होगा। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। आपसे नए वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।